हेलो फ्रेंड्स, आप लोगों का इस नए वीडियो में स्वागत है। आज के हम अपने इस नए वीडियो में एक नया टॉपिक पढ़ने वाले हैं और टॉपिक का नाम है revenue, expenses, bad debts and bad debts record. Basically ये चार चीजें इस वीडियो में हम कंप्लीट करने वाले हैं, राइट। तो सबसे पहले समझते हैं कि जनरली अगर ये चारों चीजें आती हैं तो हमें एक नॉर्मल एंट्री कैसे पास करते हैं, बाद में हम प्रैक्टिकल क्वेश्चंस देखेंगे। यानी कि इन शॉर्ट एक इंट्रोडक्शन पोर्शन, जैसे मैं हर बार हर वीडियो में समझाता हूँ कि बेसिक क्या है क्वेश्चंस के, आई मीन जो हमारा टॉपिक है उसका बेसिक क्या है, फिर उसके बाद हम देखेंगे कि हमें सॉल्यूशन कैसे करना होता है, राइट। तो यहाँ पे मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ सारी चीजें अच्छे से। तो सबसे पहले तो मैं अपना रूल ही एक्सप्लेन करता हूँ। जो हमारा रूल है, रूल हमारा क्या कहता है, दो ही चीजें होती हैं हमारे पास, एक तो या तो डेबिट होंगी या तो क्रेडिट होंगी। और मैंने बताया कि रूल हमारे पास क्या है, तीन, तीन नाम में है, एक है पी, एक है एन और एक है आर, यानी पी एन आर। पी का मतलब यहाँ पे क्या है, पर्सनल, पर्सनल मतलब व्यक्ति। मैं बार बार ये चीजें बताता हूँ, इसको अच्छे से याद कर लेना। और एन, एन मतलब नॉमिनल, चलो मैं लिख भी देता हूँ, ठीक है, पर्सनल, नॉमिनल और रियल। तो नॉमिनल का मतलब यहाँ पे होता है सेवाएं। सेवाएं का मतलब जैसे तुमने किसी से कोई काम करवाया, किसी के लिए कोई काम किया, उसके बदले में तुम्हें पैसे मिले या तुमने पैसे दिए। बात करते हैं रियल, तो रियल का मतलब होता है यहाँ पे वस्तुएं, ठीक है। तो तुमने कोई गुड्स, कोई एसेट्स, कुछ भी ऐसा कुछ परचेस किया तो उससे रिलेटेड जो भी चीजें आती हैं वो इस वाले में आती हैं, ठीक है, इस कैटेगरी में। तो ये तीन कैटेगरी होती हैं। अब बात करते हैं पर्सनल का, तो पर्सनल में हम लिखते हैं जो भी हम रिसीव करता है यानी रिसीवर, उसको हम डेबिट करते हैं और क्रेडिट में हम करते हैं गिवर को, यानी जो भी देने वाला होता है बिजनेस को, तो देने वाले का हम नाम क्या करते हैं, क्रेडिट करते हैं, चाहे जो भी इंसान हो, चाहे कंपनी हो, चाहे फर्म हो, चाहे जो भी हो, राइट। बात करते हैं नॉमिनल का, तो आज का हमारा जो टॉपिक है बेसिकली वो इसी से रिलेटेड है, नॉमिनल से, राइट। तो नॉमिनल के लिए, नॉमिनल के लिए याद रखना है कि बिजनेस में जो भी expenses होते हैं, बिजनेस में जो भी लॉस होते हैं, उन सबको डेबिट करना होता है। बिजनेस में जितने भी टाइप्स की इनकम होती है, जितने भी टाइप्स के गेन होते हैं, उन सभी को हमें क्या करना है, क्रेडिट करना होता है, राइट। बात करते हैं रियल की, जिसमें वस्तु यानी गुड्स और एसेट्स की बात होती है। तो जब हम हमारे बिजनेस में गुड्स या एसेट्स आते हैं, यानी कम्स इन, हमें ये चेक करना है क्या बिजनेस में हमारे गुड्स या एसेट्स आ रहे हैं, तो हम उसको हमें डेबिट करना है। कब, हमें जब पता चले कि दैट इज कम्स इन हो रहा है, ओके, तो उसको डेबिट करना है। अगर गोज आउट हो रहा है, गोज आउट मतलब हमारे बिजनेस में से जा रहा है, तो हम उसको क्या कर देंगे, क्रेडिट कर देंगे। और ऐसे भी याद रख सकते हो कि जो एसेट्स हैं अगर इंक्रीज होती हैं तो उन्हें क्या करोगे, डेबिट करोगे, और अगर डिक्रीज होती हैं तो उनको क्या करोगे, क्रेडिट करोगे, क्योंकि ये हमारे एसेट्स हैं और एसेट्स ऑलवेज क्या होते हैं, डेबिट होते हैं, ठीक है। ये दोनों, ये जो चीजें हैं ये ऑलवेज क्या होती हैं, डेबिट होते हैं। ऐसे भी याद रख सकते हो अगर रखना हो, बेसिकली ये एसेट्स के लेके याद रखो तो ज्यादा सही है, ठीक है।
तो ऐसे छोटी छोटी चीजें हैं जो हम पढ़ते रहेंगे तो सीखते रहेंगे कि कुछ चीजें हैं तो जो फिक्स है, जैसे जो लाइबिलिटी होती है वो ऑलवेज क्रेडिट होता है, तो उसके लिए हमें क्या याद रखना है, तो ये हम जब धीरे धीरे प्रैक्टिस करते रहेंगे तो सीखेंगे। ओके, तो फिलहाल आज का टॉपिक जो है वो हमारा नॉमिनल अकाउंट से रिलेटेड ही है, जिसमें सेवाओं के बारे में बात करेंगे। तो मैं एक्सप्लेन करता हूँ एक एक चीज। सबसे पहले हमारा यहाँ पे था REVENUE, क्या था? REVENUE, और एक था एक्सपेंस। ठीक है, हम किसकी बात करेंगे? सबसे पहले REVENUE की और एक्सपेंस की। तो देखो REVENUE और एक्सपेंस में क्या होगा, इतना याद रखना है कि अगर कोई भी टाइप का, कोई भी टाइप का अगर इनकम है, ठीक है, या REVENUE है, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ कोई भी टाइप का इनकम या REVENUE, REVENUE मतलब इनकम ही होता है बेसिकली, ठीक है, या एक्सपेंस है, तो क्या करना है, तो सबसे पहले मैं REVENUE फोकस करो। कोई भी टाइप का इनकम या REVENUE है तो हमें पता है as per the nominal rule कि इनकी अकाउंट क्या करते हैं, हम क्रेडिट करते हैं। तो याद रखना ये हमें क्रेडिट करना है, किसका, REVENUE या इनकम का। और किसी भी तरह का एक्सपेंस हुआ, नाम पढ़ोगे तो पता चल जाएगा कि तुमने एक्सपेंस दिया है या तुमने रिसीव किया, मतलब इनकम रिसीव किया या एक्सपेंस दिया है। ओके, तो अगर एक्सपेंस है तो as per the rule expense या लॉस अकाउंट ऑलवेज क्या होता है, डेबिट होता है, तो वो यहाँ पे डेबिट लिख देना, राइट। ये दो चीजें इसके लिए हो जाएंगी। आई होप कि ये दोनों चीजें समझ में आ गई होंगी, बहुत ही सिंपल है। ओके, अब बात करते हैं bad debts की। किसकी बात करते हैं हम? Bad debts की। इसको ध्यान से समझना क्योंकि ये समझना ज्यादा जरूरी था, ये तो इजी पोर्शन था, ये मेन है bad debts and bad debts recovered, ये दो चीजें हैं, ठीक है। तो अभी ध्यान से समझो, सबसे पहला क्वेश्चन अराइज होता है, सर ये bad debts क्या होता है, ठीक है, बुरा डेट्स, बुरा आदमी, ऐसा कुछ कर सकते हो, याद रख सकते हो कि बुरा पैसा, जो मर गया पैसा, यानी जो नहीं मिलने वाला है, वो हमारे bad debts होते हैं। बट फिर भी थोड़ा सा सर एक्सप्लेन कर दो। ओके ठीक है, तो जैसा हम लोगों ने लास्ट वीडियो में देखा था, हम कई लोगों से परचेस करते हैं, कई लोगों को सेल करते हैं, और ज्यादातर हमारे जो बिजनेस के ट्रांजेक्शन होते हैं वो डेबिट में, सॉरी सॉरी क्रेडिट में होते हैं। कहने का मतलब क्या है कि हम उन या तो पैसे नहीं लेते हैं या तो नहीं देते हैं, बट फ्यूचर में पेमेंट करते हैं, उसी को हम क्या बोलते हैं, क्रेडिट ट्रांजेक्शन, राइट। यानी बिजनेस के ज्यादातर ट्रांजेक्शन जो होते हैं वो क्रेडिट में होते हैं। जब बिजनेस के ज्यादातर ट्रांजेक्शन क्रेडिट में होते हैं तो हम क्या करेंगे, जब बिजनेस के ट्रांजेक्शन ज्यादातर क्रेडिट में होते हैं तो उनकी एंट्री कैसे होती है। तो फिलहाल देखो, जब मैं bad debts की बात कर रहा हूँ या मैं bad debts recovered की बात कर रहा हूँ, तो ये दोनों की दोनों चीजें, यानी हमारा पैसा कब डूबेगा, हम कब टेंशन में आएंगे, जब तुमने सेल किया होगा, क्योंकि जब तुम परचेस करोगे तो तुम थोड़ी टेंशन में लोगे, टेंशन में तो सामने वाला रहेगा, राइट। तुम पैसे नहीं दिए भाग गए तो बेचारा वो टेंशन में आ जाएगा, तुम हर्षद मेहता बन जाओगे, वो एसबीआई बैंक बन जाएगा, यानी टेंशन में तो वो रहेगा, तुम काहे का टेंशन में रहोगे। लेकिन हम टेंशन में क्यों रहते हैं, क्योंकि हमने यहाँ सेल किया, हमारे पैसे जाने वाले हैं। समझो, हम सबसे पहले समझते हैं सेल को, ठीक है। जब हम सेल करते हैं, जब हम सेल करते हैं तो हम एंट्री क्या लिखते हैं, जैसे किसी भी पर्सन का नाम होगा, राइट। तो मैं यहाँ पे डीटर लिख देता हूँ। चलो मैं मान लेता हूँ कि मैंने मिस्टर अमित को सेल किया था। मैंने किसको सेल किया था, अमित को। चलो अमित नहीं लिखता हूँ, मैं अपना ही नाम क्यों लिखूं, तो यहाँ पे मैं बात करता हूँ पुनीत को, ठीक है, मैंने किसको सेल किया था? मिस्टर पुनीत को। अगर मैंने पुनीत को सेल किया है तो पुनीत या डेटर्स अकाउंट डेबिट हो जाएगा, टू सेल्स अकाउंट क्रेडिट होगा। ध्यान से समझना, राइट। तो मैं एज्यूम करता हूँ कि मैंने टेन थाउजेंड रुपीज का गुड सेल किया था, ओके। तो ये जो ट्रांजेक्शन हुआ था, सेल का ट्रांजेक्शन हुआ था, पुनीत अकाउंट डेबिट किया था मैंने ten thousand, to sales account credit किया था टेन थाउजेंड। सडनली कुछ महीनों के बाद, या मान लो कि एक महीने के बाद, ठीक है, जब हमारी पेमेंट ड्यू डेट थी, एक महीने के बाद जब हमने पुनीत को फोन किया कि भाई पैसे दे रहे हो कि नहीं दे रहे हो, तो पुनीत ने बहुत सारे एक्सक्यूजेस दिए कि सर अभी तो देखिए सिचुएशन डाउन है, ये लॉकडाउन हो गया था, कोरोना की वजह से मेरा बिजनेस तो सर ठप हो गया, अभी कुछ भी चल नहीं रहा है, सर मैं आपके पैसे कैसे दूं, कहाँ से दे पाऊंगा। तो हमने बोला कि भाई जो भी हो वही दे दो। तो इसने बोला कि सर उम्मीद तो मत करिएगा क्योंकि पैसे ऑलमोस्ट ना के बराबर है मेरे पास, तो अगर आप चाहे तो जोर जबरदस्ती करोगे तो भी सर कुछ नहीं निकलेगा, चाहो तो आप केस कर दो। नहीं, बहुत सारी सिचुएशन हुई, उसने बहुत सारी चीजें एक्सप्लेन की, हम समझ गए फाइनली कि इसका आंसर क्या है, ना है, यानी पैसे हमें तो नहीं मिलने वाले। अब ध्यान से समझो कि पैसे हमें लेने थे पुनीत से, दैट्स वाई हमने पुनीत को डेबिट किया था, क्योंकि हमने पता है कि जो रिसीवर होता है हमारा वो ऑलवेज क्या होता है, डेबिट होता है, और जो भी हमारे बिजनेस के रिसीवर होते हैं उनको हम क्या करते हैं, डेबिट करते हैं। और बेसिकली रिसीवर का मतलब ये हुआ कि इनसे पैसे हमें मिलने वाले, we are going to receive the money, यानी मनी मिलने वाला है तो हम इनको एसेट्स भी बोल सकते हैं। तो ऐसा मैं बोल सकता हूँ कि ये जो पुनीत था एक जमाने में मेरे लिए एसेट्स की तरह काम कर रहा था, मैं बहुत खुश था, सब कुछ अच्छा चल रहा था। लेकिन जैसे ही वो एक महीना बीता मुझे सब पता चला कि वो पैसे नहीं देगा, इसका मतलब ये हुआ कि ये जो मेरा टेन थाउजेंड है वो तो मेरे गए, ठीक है, मेरे पैसे तो गए। अब ध्यान से समझो, जैसे ही उसने ये बात मुझे कही कि मैं आपके पैसे नहीं दे सकता, इसका मतलब ये जो पुनीत है वो मेरा अब कन्वर्ट हो गया bad debts में, यानी ये जो मेरे दस हजार रुपए थे ये मेरे कन्वर्ट हो गए bad debts में। अब समझो, जब मुझे पैसे मिलने वाले थे, जब मुझे पैसे मिलने वाले थे तो अगर मिलते, चलो एज्यूम करो कि अगर ये पैसे मुझे मिल जाते तो मैं एंट्री क्या करता, कैश अकाउंट डेबिट करता, यानी पैसे मुझे मिलते तो मैं कैश अकाउंट डेबिट लिखता और मैं पुनीत का अकाउंट क्लोज कर देता। क्यों क्लोज कर देता? क्योंकि पुनीत ने पैसे दे दिए। ये कब करता? जब पैसे मिलते, लेकिन ये सिचुएशन नहीं हुआ। सिचुएशन क्या हुआ कि पुनीत ने तो मना कर दिया पैसे देने से, इसका मतलब कैश अकाउंट तो डेबिट होने से रहा, राइट। तो यहाँ पे क्या लिखोगे, bad debts अकाउंट डेबिट, क्योंकि वो सारे के सारे पैसे क्या हो गए, डूब गए। और याद रखना ये जो bad debts है वो हमारे लिए क्या होता है, लॉस होता है। तो लॉस ऑलवेज क्या होता है, डेबिट होता है, एज पर द रूल जो हमने देखा है उसके अकॉर्डिंग ये क्या होता है, डेबिट होता है। सर bad debts लॉस है, कैसे पता चलेगा? क्योंकि सर पैसे तो डूब गए ना हमारे, अब वो पैसे मिलने वाले नहीं। अब जब पैसे तुम्हारे डूब गए, नहीं मिलने वाले हैं, तो लॉस ही हुआ ना। और यहाँ पे जो कैश तुम लिखने वाले थे वो तो तुम्हारा हुआ नहीं, क्योंकि पैसे तो डूब गए। अब ध्यान से समझो, तो ये पुनीत का जो अकाउंट है यहाँ पे वो डेबिट करके क्या फायदा, जो पुनीत का अकाउंट है वो लिख के क्या कंपनी में क्या करोगे, इससे तो क्या दिखेगा दुनिया को कि भाई इसके पास तो दस हजार रुपये मिलने वाले हैं इसको, पर फैक्ट क्या है, पैसे तो चले गए। तो यहाँ पे जो पुनीत का अकाउंट हमारा डेबिट है उसको हम क्या कर देंगे, क्रेडिट कर देंगे। क्या कर देंगे उसको हम, क्रेडिट कर देंगे। जैसे यहाँ पे हमने क्रेडिट किया, यहाँ पे क्रेडिट क्यों किया था, क्योंकि यहाँ पे हमने पैसे रिसीव करते, अगर हम रिसीव करते तो ये करते, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। तो देखो जब रिसीव करते तो भी हम पुनीत का अकाउंट क्लोज करते, क्योंकि अब पुनीत का से काम खत्म हो गया। लेकिन जब पैसे हमें नहीं मिले, bad debts हो गए, तभी पुनीत से काम खत्म हो गया, क्योंकि अब तो हम कुछ करने भी नहीं सकते। और उसका अकाउंट ओपन करके बैंक हमारे ट्रांजेक्शन्स में दिखाना या हमारे अकाउंट में दिखाना तो फालतू का अपने लिए उम्मीद बढ़ाना है। तो बेटर है कि हम उसका अकाउंट क्या कर देंगे, क्लोज कर देंगे। और इसी वजह से मैं यहाँ पे समझा रहा था कि जो एसेट्स होते हैं वो ऑलवेज क्या होते हैं, डेबिट होते हैं, राइट। एसेट्स क्या होता है, ऑलवेज डेबिट होता है। लेकिन जब एसेट्स हमें क्लोज करना हो तो क्या हो जाएगा, क्रेडिट हो जाएगा। ये भी मैंने कहा था जब एसेट्स इंक्रीज होते हैं तो डेबिट करते हैं और डिक्रीज होते हैं तो क्रेडिट करते हैं। ये मैंने इसीलिए समझाया था कि यहाँ पे ये काम आएगा, ठीक है, ये चीजें यहाँ पे काम आएगी। तो bad debts की एंट्री क्या होती है, bad debts account debit to debtors account credit, यानी जिससे पैसे मिलने थे उसका नाम क्या कर दो, क्रेडिट कर दो। क्रेडिट करने से ये पता चलता है कि इस बंदे से हमें कभी पैसा मिलने वाला था तो इसलिए हमने डेबिट किया था, लेकिन आज वो पैसे नहीं देगा तो उसका अकाउंट डेबिट करके दिखाने से बेटर है। अब वो हमारा रिसीवर नहीं रहा, अब वो हमारा रिसीवर कभी नहीं बन सकता क्योंकि वो तो डूब गया, पैसे नहीं देने वाला। तो अपना रिसीवर अकाउंट में दिखाने से बेटर है अकाउंट क्लोज कर दो। तो यहाँ पे मैंने क्या कर दिया, अकाउंट क्लोज कर दिया। तो एंट्री क्या हो जाएगी, bad debts account debit to Puneet account credit, ठीक है। तो इसको मैं साफ कर देता हूँ ताकि ये अच्छे से दिखे। तो एंट्री क्या हो जाएगी, bad debts account debit to Puneet account credit से इतना ही एंट्री तुम्हें लिखना है, ओके। तो ये मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, bad debts account debit to Puneet account credit, okay. अब ध्यान से समझो कि हुआ क्या कि ये एक महीने के बाद ये सिचुएशन हुआ था, लेकिन फिर से जैसे तुम्हें पता है लॉकडाउन ओपन हो गया था, राइट, तो काम धंधा सब शुरू हो गया था। फिर से दो महीने के बाद पुनीत का फोन आया, क्योंकि उसको भी पता है कि भाई देखो अगर बिजनेस करना है, इस दुनिया में रहना है, बिजनेस करना है, तो किसी के साथ रिलेशन खराब करना क्यों फालतू में। तो उसको भी समझ में आया कि भाई मैं थोड़ा बहुत पैसे कमाने लगा हूँ, तो चलो मैं मिस्टर अमित को फोन करके बता देता हूँ कि मैं आपके पैसे देने वाला हूँ। तो इसने मुझे फोन किया, मुझे ये बोला कि देखो अमित जी ऐसा है कि भाई मैं आपके पूरे दस हजार तो नहीं दे सकता, मैं आपको तीन हजार रुपये अभी दे देता हूँ, राइट। अब ध्यान से समझो, इसका तो अकाउंट मैंने क्लोज कर दिया है, उम्मीद जो थी वो मैंने इससे जीरो लगा के रखी थी क्योंकि मुझे पता था पैसे नहीं मिलने वाले। तो ये मैंने अकाउंट बनाया था, आई मीन journal entry बनाई थी, bad debts account debit to Puneet account credit, पूरा उम्मीद खत्म हो चुका था मेरा। लेकिन सडनली फिर दो महीने के बाद इसका फोन आता है, बोलता है कि मैं आपको तीन हजार रुपए दे रहा हूँ, यानी इसने मुझे तीन हजार रुपए दे दिए। तो जब आपको पता है कि जब आपको पैसे मिल गए तो एंट्री क्या होगी, कैश अकाउंट debit, right, क्योंकि कैश कम्स इन बिजनेस, तो एंट्री क्या होगी, as per that rule cash account debit. अब सवाल ये है कि सर क्रेडिट क्या करेंगे? बेसिकली ये पैसे किसने दिए थे, पुनीत ने दिए थे, तो as per the rule normally बच्चे क्या लिखेंगे, पुनीत लिखेंगे, ठीक है। नॉर्मली बच्चे क्या लिख देंगे, टू पुनीत अकाउंट। पर एक बात समझो, ये पुनीत है कौन? अब बिजनेस इसका कुछ लेना देना है? बोला कि हाँ सर ये तो हमारा डेटर था, डेटर था ना, है थोड़ी, डेटर था तभी तो हमने डेबिट किया था, नहीं रहा तो हमने इसको क्लोज करके कैंसिल कर दिया था। यानी कि टू पुनीत अकाउंट हम नहीं लिखेंगे, मतलब ये हुआ कि जब पुनीत का एक बार हम अकाउंट क्लोज कर चुके हैं तो हम दोबारा पुनीत का नाम नहीं लिखेंगे। हम ऐसा समझेंगे कि भगवान की हमारे ऊपर कृपा हुई और हमारे जो डूबे हुए पैसे थे वो रिकवर्ड हो गए। तो हम यहाँ पे लिखेंगे to bad debts recovered, to bad debts recovered account credit. यानी हम ऐसा समझ लेंगे कि ये हमारे लिए एक सडन इनकम हो गई। क्या हो गई हमारे लिए, सडन इनकम हो गई, राइट। इनकम समझो, गेन समझो, प्रॉफिट समझो, कुछ भी समझो, राइट, कि ये सडनली हमें पैसे कहीं से मिल गए एज अ इनकम। अब ध्यान से समझो कि जब पैसे डूबे थे तो हमने लिखा था bad debts account debit to Puneet. जब पुनीत का अकाउंट हमने क्लोज कर दिया था तो दोबारा तुम अकाउंट डेबिट नहीं करोगे, राइट, ना ही तुम दोबारा अकाउंट यहाँ पे क्रेडिट करोगे। बस इतना याद रखना कि जब किसी का हम अकाउंट क्लोज कर देते हैं तो हम दोबारा उसका अकाउंट ओपन नहीं करते जब तक कि दूसरा नया ट्रांजेक्शन ना हो। ये कोई नया ट्रांजेक्शन नहीं था, ये इसी से रिलेटेड था और इसी से रिलेटेड है तो तुम अकाउंट तो बंद कर चुके हो, इसीलिए हमने फ्रेश एंट्री लिखी और फ्रेश एंट्री क्या थी, cash account debit to bad debts recovered account credit. I hope कि ये आपको चीजें समझ में आ गई होंगी और अगर समझ में आ रहा है तो वीडियो को लाइक जरूर करना, फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करना ताकि उनको भी कुछ नॉलेज मिले, उनको भी चीजें समझ में आए, और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना ताकि आने वाली फ्यूचर की जो भी वीडियोस हैं सबसे पहले आपको पता चले, राइट। तो ये तो था मेरा basic explanation, right. I hope कि ये सारी चीजें समझ में आ गई और इतना मैं एक्सप्लेनेशन में ही मैंने सारी चीजें डिटेल में एक्सप्लेन कर दी है, बट स्टिल हम क्वेश्चंस देख लेते हैं तो थोड़ा और पता चल जाएगा, राइट। तो क्वेश्चंस देखते हैं क्योंकि कुछ आ, मैंने यहाँ पे ऐड किए हैं तो एक आइडिया लग जाएगा कि एंट्री कैसे करना है। ये मैं चीजें बहुत स्पीड में बता दूंगा क्योंकि मैंने वहां पे एक्सप्लेन कर दिया है कि एक्सपेंस ऑलवेज डेबिट करना है, इनकम ऑलवेज क्रेडिट करना है, और bad debts का तो मैंने इतना लेंथी एक्सप्लेन किया है। अब यहाँ पे समझो पहला एंट्री क्या लिखा हुआ है, for business books of accounts purchase 650। पहला ट्रांजेक्शन क्या है कि बिजनेस के लिए तुम लोगों ने कुछ बुक परचेस किया है। अब एक बात याद रखना कि जब भी तुम बिजनेस के लिए कुछ नोटबुक परचेस करते हो या कोई भी चीज परचेस करते हो which is related to stationery, related to stationery, तुम्हें पता है ये सारी नोटबुक हो गया, पेन, पेंसिल, इरेजर, ये सारी चीजें कहाँ मिलती है, स्टेशनरी पे मिलती है। यानी कि जो भी स्टेशनरी से रिलेटेड अगर चीजें परचेस करते हो तो उसके लिए एंट्री क्या करते हैं, देखो हमें पता है जब हम परचेस करते हैं तो हम नॉर्मली क्या लिखते हैं, purchase account debit to cash account credit, यही लिखते हैं हम नॉर्मली। लेकिन लेकिन हम परचेस कब लिखते हैं कि जब हमने गुड्स परचेस किया हो। हमने क्या परचेस किया हो, गुड्स। गुड्स मतलब जिसका हम बिजनेस करते हैं, क्या, जिसका हम बिजनेस करते हैं, लेकिन हम इसका बिजनेस नहीं कर रहे हैं, ये हमने अपने यूज के लिए परचेस किया है। तो इसी वजह से हम यहाँ पे नाम क्या लिखेंगे, स्टेशनरी expenses. क्या नाम लिखेंगे, स्टेशनरी expenses account debit. और हमने परचेस किया है, स्टेशनरी अकाउंट्स परचेस किया है, तो बेसिकली ये हमारे लिए क्या एक्सपेंस है, तो यहाँ पे ये हो जाएगा stationery account, sorry stationery expenses. Okay, तो यहाँ पे मैं क्लियर लिख देता हूँ, stationery expenses account debit rupees six fifty to cash account rupees six fifty, क्योंकि पेमेंट हमने कर दिया है, राइट। तो रूल अप्लाई हो गया, expense always debit and cash comes in business, तो as per the that rule real account cash account credit, right. Second transaction देखो, सेकंड ट्रांजेक्शन में क्या लिखा हो, wages of 200 and carriage of 100 paid in cash. दोनों चीजें पे की, क्या वेजेस भी पे किया, कैरेज भी पे किया। और पेड वर्ड लिखा है ना, पेड का मतलब ये क्या हो गया, एक्सपेंस हो गया। पेड का मतलब क्या हो गया, एक्सपेंस हो गया। तो एंट्री क्या होगी, वेजेस कैरेज दोनों ही अकाउंट हमें क्या करना है, डेबिट करना है। ये मैं शॉर्ट में लिख देता हूँ, डिटेल में तुम लिख लेना, wages account debit to wages account debit, carriage account debit and last में टू कैश अकाउंट क्रेडिट। अब डाउट है अमाउंट कैसे लिखेंगे, तो वेजेस के सामने 200, कैरेज के सामने 100 एंड कैश के सामने 300, क्योंकि हमने टोटल पेमेंट कितना किया है, 300 किया, राइट। तो ये था हमारा सेकंड ट्रांजेक्शन। एक और देखते हैं, एक और सीखते हैं। नेक्स्ट है कमीशन रिसीव्ड। अब यहाँ पे क्या है, कमीशन रिसीव्ड, रिसीव्ड है मतलब इनकम है। मैंने कहा था ना क्वेश्चन पढ़ के ही हमें पता चलेगा कि वो इनकम है या एक्सपेंस है। जैसे ही हमने क्वेश्चन पढ़ा हमें पता चला ये क्या है, इनकम है, हमें पैसे मिले हैं। अगर हमें पैसे मिले हैं, if we have received then cash account debit. As per the rule when cash comes in business that will be debited, तो cash account debit, right. Now understand, ये जो कमीशन है बेसिकली आपके लिए क्या है, इनकम है, और इनकम ऑलवेज क्रेडिट होता है as per the rule, right. हमारा जो रूल है डेबिट क्रेडिट का, एज पर दैट रूल अगर कुछ भी इनकम होता है तो ऑलवेज क्या होता है, क्रेडिट। तो टू इनकम, सॉरी इनकम नहीं लिखना, नाम जो है, जो नाम पर्टिकुलर नेम है वो नेम लिखना होता है। To commission account credit, amount कितना, 800, राइट। तो ये था हमारा second I mean third entry. उसके बाद बढ़ते हैं नेक्स्ट पे। नेक्स्ट है paid 2500 for painting work of shop. क्या बोला है, पेंटिंग वर्क के लिए हम लोगों ने 2500 एक्सपेंस किया हुआ है। तो यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ पेंटिंग वर्क अकाउंट डेबिट और पेंटिंग एक्सपेंस। क्या लिखूंगा, painting expense. Why painting expense clear नहीं है तो पेंटिंग एक्सपेंस लिख सकते हो, राइट। अब ये भी एक्सपेंस है, क्यों एक्सपेंस है, क्योंकि हमने पे किया, ये पेड वर्ड से ही पता चल गया इट इज एन एक्सपेंस, और एक्सपेंस ऑलवेज डेबिट, और नाम तो हमें क्लियर नहीं पता चला तो यहाँ पे पेंटिंग तो लिखा है ना, तो उसके अकॉर्डिंग मैंने लिख दिया painting expense. Now to cash, as हमने कैश में पे किया होगा, और अमाउंट कितना है, two five double zero, two five double zero, right. Now let's move to the next, light bill of 1800 paid by cheque. Light bill means electricity expense. Light bill के बदले हम क्या बोलते हैं, उसको वर्ड यूज करते हैं इलेक्ट्रिसिटी, जो फेमस वर्ड है। फेमस वर्ड क्या है, इलेक्ट्रिसिटी, और ये भी हमने पे किया है तो पेड मींस एक्सपेंस। और लेकिन हाँ कंडीशन है, यहाँ पे मैंने चेक से पे किया, चेक का मतलब बैंक, और पे किया तो एज पर द रूल कि एक्सपेंस ऑलवेज डेबिट और पे किया मींस गोज आउट, तो goes out mean bank account credit, क्योंकि बैंक से पैसे जा रहे हैं और बैंक इज द गिवर। ऐसे भी समझ सकते हैं कि बैंक गिवर है ना, किसको दे रहा है वो, लाइट बिल को, और ये बैंक कौन है, फिलहाल हमारा ही अकाउंट है, यानी हम ही दे रहे हैं पैसे। ओके, तो गिवर अकाउंट क्रेडिट, तो यहाँ पे हो जाएगा electricity, electricity expense account debit to bank account credit, and what is amount? Amount is 1800 and 1800. Okay, I hope कि till here everything is clear. Okay, if any doubt you can tell me in the comment section. I hope कि सारी चीजें समझ में आ गई होंगी यहाँ तक। कोई डाउट है तो comment section तो जिंदाबाद है। Okay, now next entry, 1200 paid for refreshment at inaugural function of shop. अब देखो ये ऐसे वर्ड्स लिख के ना कंफ्यूज कर देंगे। Rupees 1200 paid for refreshment at inaugural function of shop. कुछ भाई मुहूर्त निकाला था दुकान में, कुछ खर्चे हुए थे रिफ्रेशमेंट के लिए, कुछ खर्चे किया था। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे जो एक्सपेंस है वो थोड़ा भी क्लियर नहीं, क्योंकि इनॉग्रल में तुम्हें पता है रिफ्रेशमेंट के लिए बहुत सारी चीजें आती, तो ये कौन सी चीज के नाम लिखेंगे, क्या इनॉग्रल एक्सपेंस लिखेंगे? नो। तो यहाँ पे जब एक्सपेंस का क्लियर ना हो तो उसके लिए एक वर्ड यूज करते हैं, सन्ड्री एक्सपेंस। क्या वर्ड यूज करते हैं? सन्ड्री एक्सपेंस। ये मेरा journal entry बताने का सिर्फ यही रीजन है कि आपको आइडिया लगेगा कि हमें क्या वर्ड्स यूज करना है। बाकी चीजें तो मैंने स्टार्टिंग में एक्सप्लेन कर दी ना कि एक्सपेंस हो तो ऑलवेज डेबिट करना, इनकम हो तो ऑलवेज क्रेडिट करना है। बट अगर ये नहीं पढ़ते तो तुम नहीं क्लियर हो पाते ना कि क्या लिखना होता है। और पेड लिखा है तो एक्सपेंस है तो वो तो पता चल ही गया कि सन्ड्री एक्सपेंस अकाउंट क्या करना है, डेबिट करना है। और पे किया है तो पे तो कैसे किया, कैश में ही, तो टू कैश, और अमाउंट कितना है 1200 and 1200, right. Now move to the next point, that is 13 8 की है, a check of 900 received for, uh, received for brokerage. Now we have received a brokerage, ठीक है, ब्रोकरेज रिसीव किया है। अब ध्यान से समझो, रिसीव्ड से ही पता चला ये क्या है हमारे लिए, इनकम, और इनकम है तो इनकम ऑलवेज क्रेडिट होता है, right. As per that rule income always credit. और चेक रिसीव किया है मतलब बैंक में पैसे आए होंगे। Now comes in business, right, पैसे बिजनेस में आ रहे हैं तो as per that rule account debit हो जाएगा। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ bank account debit to brokerage, ठीक है, तो टू मैं ब्रो लिख देता हूँ सिंपल में ब्रो। ओके, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा 900 एंड 900। आई होप कि ये चीजें आपको समझ में आ गई होंगी। Now move to the next point, that is a currency note of 50 eaten by goat. Now ये थोड़ा सा इंटरेस्टिंग है, क्या लिखा है, a currency note of 50 rupees eaten by goat. अब इसमें क्या करोगे, बकरी ने तुम्हारे पैसे खा लिए।
अब बकरी को तो बोलोगे नहीं कि मेरे पैसे वापस कर, वो तो सुबह वापस करेगी फिर तो ले लेना, तो वो तो हम कर नहीं सकते ना। तो अब ध्यान से समझो, currency note of 50 eaten by goat. अब ऐसा कुछ पॉइंट आ जाए जहां पे कुछ ऐसा सिचुएशन हो कि कोई चांस नहीं है, तो अभी देखो ये हमारे लिए क्या हो गया, एक तरह से लॉस हो गया, ओके, कोई चांसेस नहीं है। तो अब यहाँ पे तो लिख सकते हो या सन्ड्री लॉस या सन्ड्री एक्सपेंसेस। तो ऐसे सिचुएशन के लिए मैंने एक वर्ड बताया, जब भी कुछ क्लियर ना हो तो उसके लिए यहाँ कहाँ नीचे आ भाई, तो उसके लिए हमने बोला क्या लिखना पड़ेगा आपको, सन्ड्री। मैंने वर्ड्स आपको पहले ही बता दिया कि सन्ड्री एक्सपेंस लिख सकते हो या लॉस लिख देना। और यहाँ पे तुम्हें पता चल जाएगा, जो हम यहाँ पे नॉर्मली क्या होता है कि हम, अ, नीचे एक, अ, एक्सप्लेन करते हैं ना, पर्टिकुलर में लिखते हैं, तो वहां पे हम एक्सप्लेन करते हैं कि why this transaction has been there, okay, being करके लिखते हैं ना, being, uh, 50 rupees of, uh, note eaten by goat, तो ऐसा तुम लिख सकते हो, तो वहां से क्लियर हो जाएगा। या लिखना है तो लिख दो कि, अ, loss due to note eaten by goat, right, कुछ भी लिख सकते हो, right. But the most famous word है, या यूं कहूं कि मोस्ट एक्सेप्टेड वर्ड है, वो क्या है, सन्ड्री। तो यहां पे मैं लिख देता हूं सन्ड्री एक्सपेंस अकाउंट डेबिट, कितना, 50 रुपीज। अब, अब समझो यहाँ पे, अब यहाँ पे क्रेडिट क्या करूं, डाउट है कि क्रेडिट क्या करूं, क्योंकि प्रॉब्लम तो यही ना कि क्रेडिट क्या करना है। तो ये देखो कि तुम्हारे पास से क्या गया है, बकरी ने जो लिया है वो क्या लिया है, पैसे, करेंसी नोट। करेंसी नोट का मतलब कैश, तो टू कैश अकाउंट क्रेडिट हो जाएगा 50 रुपीज। अब सवाल ये है कि सर आपने एक्सपेंस क्यों लिखा, क्योंकि हमारा तो कोई एक्सपेंस है नहीं, तो बकरी ने खा रही है, तो तुम लिख सकते हो लॉस ड्यू टू। लेकिन अगर लॉस लिखता हूं तो तुम्हें पता है लॉस में हम वहां पे कैश में लॉस कभी नहीं होता है, तो यहाँ पे इसलिए मैंने एक्सपेंस दिखा दिया कि वो 50 रुपए मेरे दान में चले गए, समझे। अब उसी के साथ हमारा नेक्स्ट ट्रांजेक्शन है, ये हमारा आ जाएगा बैड डेट से रिलेटेड। तो यहाँ पे समझो, वैसे मैंने एक्सप्लेनेशन बहुत डिटेल में दे दिया है, तो ये एंटर तो तुम कर सकते हो, but still I will tell you. Vishal is declare insolvent, insolvent declare हो गया यानी विजय माल्या डिक्लेयर हो गया, and thus amount due to him 2000 can not be recovered, right. And now Vishal is declared as a Vijay Mallya, thus amount due to him can not be recovered, यानी कि पैसे नहीं मिलने वाले। और मैंने कहा था जब पैसे नहीं मिलने वाले हैं मतलब बैड डेट्स हो गया, और bad debt is a loss for you, तो लॉस ऑलवेज डेबिट, तो bad debts account debit, amount कितना है 2000। अब समझो जो विजय था वो हमारा डेटर्स रहा होगा, क्योंकि हमने उम्मीद की थी कि ये पैसे देगा, ये विजय माल्या नहीं बनेगा, बट ही फेल्ड, राइट, उसने पैसे नहीं दिए। नाउ हम उसका अकाउंट क्या कर देंगे, क्लोज कर देंगे, to Vishal account credit, amount कितना 2000, जितने पैसे डूब गए हैं उतना लिख दोगे। ओके, आई होप कि ये ट्रांजेक्शन क्लियर समझ में आ गया होगा। अब उसी के साथ नेक्स्ट पे बढ़ते हैं। नेक्स्ट हमारा है 3000 was due from Param, he became insolvent and only 1800 are recovered, a balance amount is written off.
ध्यान से समझो कि तीन हजार परम से लेने थे, राइट? परम से कितने पैसे मिलने वाले थे? तीन हजार। He became insolvent, again Vijay Mallya बन गया, बट बहुत अच्छा बना। क्या है कि एंड एटीन हंड्रेड आर recovered, और अठारह सौ रुपए तो हमें मिल गए, अठारह सौ रुपए हमें पैसे मिल गए, and balance amount is written off, बाकी के पैसे जो थे वो तो तुम भूल जाओ क्योंकि वो पैसे गए। अब ध्यान से समझो, सबसे पहले मैंने क्या कहा कि जिससे पैसे लेने थे उसका अकाउंट क्लोज कर दो, यानी टू परम, परम तो पूरा ही गया, टू परम अकाउंट कितना? थ्री थाउजेंड। अब ध्यान से समझो, इस थ्री थाउजेंड में से एटीन हंड्रेड हमने क्या कर लिया, recovered कर लिया, एटीन हंड्रेड हमें मिल गए, तो वो कैसे मिले? कैश में, राइट? तो कैश कम्स इन बिजनेस, तो as per that rule cash account debit, क्योंकि कैश कम्स इन बिजनेस में एसेट्स है और उसके अकॉर्डिंग हमें क्या करना है, डेबिट करना है। तो cash comes in business eighteen hundred, right? अब जो डिफरेंस है, ये डिफरेंस कितना, ट्वेल्व हंड्रेड। अब ये जो पैसा ये हमें राइट ऑफ करना है, राइट ऑफ का मतलब ये हुआ वो पैसे हमारे क्या हो गए, bad debts हो गए, ठीक है। जब भी क्वेश्चन में कहीं लिखा हुआ कि write off that amount, it mean समझ जाना, हाँ, लेकिन डेटा से रिलेटेड, ओके, डेटा से रिलेटेड है और लिखा हुआ राइट ऑफ, इसका मतलब वो पैसे हमारे डूब गए, पैसे गए। तो उसके लिए मैंने बताया कि bad debts अकाउंट डेबिट, क्या कर दोगे, bad debts account debit twelve hundred. I hope कि ये एंट्री भी समझ में आ गया होगा। याद रखना, अगर कुछ पैसे मिल जाते हैं तो कैश अकाउंट डेबिट कर देना और बाकी के लिए bad debts. Okay, now the next one is fifteen hundred previously written off as bad debts of Rohan are received. Now understand कि हमने पहले राइट ऑफ किया था, कैसे, एज अ बैड डेट समझ के रोहन के पास से। नाउ वो पैसे में मिल गए रिसीव्ड, हमें लगा था कि वो पैसे अब नहीं मिलने वाले, लेकिन नसीब अच्छी थी हमारी, पैसे मिल गए। अब मैंने बता था जब हमें पैसे नहीं मिलने वाले थे तो हमने देखो अकाउंट क्लोज कर देते हैं हम, हम क्या करते हैं नॉर्मली अकाउंट क्लोज कर देते हैं, बंद कर देते हैं, यानी क्रॉस कर देते हैं। जब हमने अकाउंट क्लोज कर दिया था तो जब ये पैसे मिल गए तो मैंने कहा था पैसे मिल गए तो सडन इनकम हो गई है। तो सबसे पहले बात को समझो, पैसे मिले, कैश कम्स इन बिजनेस, तो कैश अकाउंट डेबिट कितने मिले हैं, पंद्रह सौ। क्वेश्चन है सर क्रेडिट में क्या लिखोगे, क्रेडिट में डाउट ये है कि रोहन लिखे कि क्या लिखे, तो मैंने कहा था रोहन का तो अकाउंट हमने क्लोज कर दिया होगा, क्यों, क्योंकि हमने बैड डेट समझा था। तो जब रोहन का अकाउंट क्लोज कर दिया था तो राइट नाउ हम क्या लिखेंगे यहाँ पे, bad debts recovered, क्या लिखेंगे, bad debts recovered, sorry sorry bad debts recovered में E D E D recovered account credit, amount कितना आ जाएगा फिफ्टीन हंड्रेड, राइट। तो ये हो जाएगा हमारा final entry. Okay, cash account debit, जितने पैसे मिल गए फिफ्टीन हंड्रेड, और जो पैसे हमारे मिले क्यों मिले, क्योंकि bad debts recovered हो गया था। हमें याद रखना है कि bad debts recovered हो तो कभी भी किसी का नाम नहीं लिखते हैं। ओके, तो ये आज के लिए इतना ही, और आई होप कि ये सारी चीजें आपको समझ में आ गई होंगी। अगर समझ में आ गई हैं तो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करना, वीडियो को लाइक करना, और अगर चैनल को सब्सक्राइब किया है तो थैंक यू सो मच, अगर चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है तो जरूर सब्सक्राइब करें, ठीक है। तो मिलते हैं हम अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, see you, tata. और इसी तरह से हंसते रहो, मुस्कुराते रहो, पढ़ते रहो, आगे बढ़ते रहो। हम मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much to all of you. Okay, चलो बाय।